Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन के हेयर वॉश की वीडियो शेयर करने लगी हूँ और साथ में मैं करूँगी टावल ड्राइंग। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब, क्योंकि जशन की वीडियो तो ऑलरेडी आप सब काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। I hope आपको ये वाली वीडियो भी अच्छी लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, हमने जशन के बालों में लगाया हुआ है दही। जैसे कि मैंने आपको बताया कि गर्मियों में मैं उसके बालों में कभी-कभी दही लगा देती हूँ, क्योंकि ना गर्मियों में उसे खारिश भी बहुत ज़्यादा होती है स्वेटिंग की वजह से, और मतलब ना दही लगाने से बाल काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाते हैं। इस वजह से मैंने उसके बालों में दही लगाया हुआ है। गर्मियों में हमें दही बालों में लगाना चाहिए। अगर आपने रिबॉन्डिंग करवाई हुई है ना, फिर भी आप अपने बालों में दही लगा सकते हैं। दही के बहुत अच्छे फ़ायदे हैं। तो 10-15 मिनट मैंने उसके बालों में दही लगा रहने दिया है। उसके बाद अब मैं उसे हेयर वॉश करवा रही हूँ। जशन के बाल बहुत ज़्यादा गंदे हो रखे थे, क्योंकि ना कम से कम 7-8 दिन हो गए हैं उसे हेयर वॉश करवाए हुए। बालों में तेल भी काफ़ी ज़्यादा लगा हुआ है। तो हेयर वॉश करवाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ आयुर आयुर हर्बल शैम्पू। जैसे कि आप मेरी हर वीडियो में देखते हैं कि मैं यही वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। वन के जी की मैंने बॉटल ली है और इतना अच्छा ये शैम्पू है ना, मैं मतलब पर्सनली आपको रेकमेंड करूँगी कि आप ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए। अपने बच्चों को ये वाला शैम्पू यूज़ करें, इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। मुझे ये शैम्पू इतना ज़्यादा अच्छा लगता है कि पिछले 2 सालों से मैं ये वाला शैम्पू यूज़ कर रही हूँ। इससे जशन के बालों की लेंथ और ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। इस शैम्पू के जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं ना, वो सारे नेचुरल है, बिल्कुल हर्बल शैम्पू है, बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है। समर एंड विंटर दोनों में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। समर में तो इसके फ़ायदे बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तो अगर आपको कोई अच्छा वाला शैम्पू आप ट्राई करना चाहते हैं जिससे कि आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ हो, हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी कम हो और बिल्कुल नेचुरल हो, हर्बल हो, तो आप आयुर का शैम्पू ट्राई करके देखिए। जब आप इस शैम्पू को फर्स्ट टाइम यूज़ करेंगे ना, आपको ऐसा फील होगा कि बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं, बट रेगुलर यूज़ करने से ना आपको ये वाला शैम्पू बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने लग जाएगा। आपके बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की, स्मूथ, स्ट्रेट होने शुरू हो जाएंगे। तो फर्स्ट टाइम मैं जब भी जशन को हेयर वॉश करवाती हूँ, 2 बार मैं शैम्पू करती हूँ, क्योंकि उसके बालों में ऑयल काफ़ी ज़्यादा लगा होता है। तो पहली बार जब मैंने शैम्पू किया है तो इतनी ज़्यादा झाग नहीं हुई है, क्योंकि उसके बाल काफ़ी ज़्यादा गंदे हो रखे थे और ऑयल भी काफ़ी ज़्यादा लगा हुआ था। तो अब मैं दोबारा से उसके बालों में शैम्पू कर रही हूँ, स्कैल्प पर, लेंथ पर अच्छी तरह से मसाज कर रही हूँ, क्योंकि सात आठ दिन फिर से आ, मतलब सात आठ दिन बाद ही मैं जशन को हेयर वॉश दोबारा करवाऊंगी, इसीलिए मैं अच्छी तरह से उसके बालों में मसाज कर रही हूँ अच्छी तरह से, ताकि उसके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाए, स्कैल्प बिल्कुल उसकी क्लीन हो जाए, बिल्कुल भी ऑयल उसके बालों में ना रहे। साथ में मैं मसाज भी कर रही हूँ।
लेंथ पर अच्छी तरह से मसाज करूँगी। कम से कम दस पंद्रह मिनट लग जाते हैं जशन को हेयर वॉश करवाने में, क्योंकि ना उसके बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा लंबी है और उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी है। शैम्पू भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बट ये वाला शैम्पू ना बड़ा अच्छा लेदर करता है। अगर आप इसकी थोड़ी सी ही क्वांटिटी लेंगे ना, बहुत अच्छी ये झाग करेगा शैम्पू। बिल्कुल नेचुरल शैम्पू है, हर्बल शैम्पू है। मैं इसकी जितनी भी तारीफ़ करूँ उतनी कम है, क्योंकि मुझे ये शैम्पू बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इससे ना, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है, कोई भी किसी भी तरह का इसमें केमिकल नहीं है, बिल्कुल नेचुरल हर्बल शैम्पू है। इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे वाले हैं। आंवला, शिकाकाई, रीठा, बिल्कुल नेचुरल इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। तो मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन पर आप ये वाला शैम्पू ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो देखिए अच्छी तरह से मैं उसकी लेंथ पर मसाज कर रही हूँ। बाल इतने ज़्यादा लंबे हैं कि हेयर वॉश करवाने में तो कमर ही दर्द होने लग जाती है। और आज ना जशन को मैंने चेयर पे बिठा के उसका हेयर वॉश करवा रही हूँ, क्योंकि जब मैं उसे हेयर वॉश करवाती हूँ ना तो वो खुद बेचारा थक जाता है, क्योंकि उसके बाल इतने लंबे हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि दस पंद्रह मिनट लग जाते हैं तो वो बेचारा थक जाता है। तो आज मैंने उसे चेयर पे बैठाया कि तू आराम से बैठ, हाँ मतलब बाल पीछे करके तेरा आराम से हेयर वॉश करवा देंगे। तो शैम्पू मैंने अच्छी तरह से उसके बालों में लगा दिया है, मसाज कर दिया। मैं उसके बालों में पानी डाल रही हूँ। आज मैंने उसके कंडीशनर का भी यूज़ किया, dove conditioner मैंने उसके बालों में लगाया है, क्योंकि ना जब उसके बाल बिल्कुल सूख जाते हैं ना, तीन चार घंटे लग जाते हैं उसके बालों को सूखने में, उसके बाद उसके बालों में इतने ज़्यादा टैंगल्स हो जाते हैं कि बेचारे को बहुत ज़्यादा पेन होती है टैंगल्स निकालने में। आज मैंने ना उसके बालों में कंडीशनर लगाया है ताकि उसके बाल बिल्कुल स्मूथ सॉफ्ट हो जाएं, टैंगल्स उसके बालों में ज़्यादा ना रहें। सीरम का भी मैंने यूज़ किया है कि सीरम लगाने से भी बालों में ना टैंगल्स कम पड़ते हैं। ये दो चीज़ों का आज मैंने यूज़ किया है सिर्फ इसी वजह से कि ताकि मतलब उसके बालों में ज़्यादा टैंगल्स ना पड़े। हेयर फॉल की प्रॉब्लम जशन को बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी हेयर फॉल उसके नहीं होता है, बट बाल लंबे हैं तो टैंगल्स काफ़ी ज़्यादा पड़ जाते हैं, जिसे निकालने में काफ़ी टाइम लग जाता है और उसे पेन काफ़ी होती है। तो देखिए हेयर वॉश जशन को मैंने करवा दिया है। अब मुझे उसके कंडीशनर करना है। जैसे कि मैंने आपको बताया मैंने डव का कंडीशनर यूज़ किया है, आप भी ये वाला कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं। इसके पाउच मार्केट में अवेलेबल है, सिर्फ दो रुपये का इसका पाउच आ जाता है। बहुत ही अच्छा वाला कंडीशनर है, आपको ज़रूर कंडीशनर का यूज़ करना चाहिए। वैसे ना इस कंडीशनर जो ये शैम्पू है ना आयुर शैम्पू, इससे हमें एक्स्ट्रा कंडीशनर के फ़ायदे भी मिलते हैं, बट आप चाहें तो अलग से डव का कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं। आपने देखा है कि मैंने कंडीशनर को किस तरह से लगाया, लेंथ पर मैं लगा रही हूँ सबसे पहले, क्योंकि स्कैल्प पर डायरेक्ट हमें कंडीशनर का यूज़ नहीं करना चाहिए। लेंथ पर अच्छी तरह से मैं कंडीशनर लगा रही हूँ और फिर स्कैल्प पर भी मसाज करूँगी। एक ही पाउच मैंने लगाया है, वैसे जशन के जितने लंबे बाल हैं दो पाउच लगाने चाहिए थे, बट मैंने एक ही पाउच लगाया है।
कम से कम एक या दो मिनट के लिए मैं मसाज करूँगी। दो तीन मिनट आप कंडीशनर को ऐसे ही लगा रहने दें, उसके बाद पानी डाल लीजिए बालों पर। कंडीशनर लगाने से बालों में टैंगल्स कम पड़ते हैं, बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की स्मूथ हो जाते हैं। वैसे जशन को ऐसी कोई नीड नहीं थी कंडीशनर की, बट मैंने सिर्फ इसी वजह से कंडीशनर लगाया कि टैंगल्स बालों में कम पड़ें। तो देखिए मैंने बालों में पानी डाल दिया है, अच्छी तरह से जितना भी कंडीशनर है वो सारा निकल जाए। जशन को हेयर वॉश करवाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम लगता है क्योंकि बहुत टाइम लग जाता है। पूरा दिन एक तरह से ना पूरा दिन ही लग जाता है उसे हेयर वॉश करवाने में, क्योंकि पहले उसका हेयर वॉश करवाओ, फिर टावल ड्राइंग करो, उसके बाद तीन चार घंटे उसके बाल सूखने में लग जाते हैं, फिर ऑयलिंग करनी होती है, जूड़ा करना होता है। तो जिस दिन उसे हेयर वॉश करवाएं ना उस दिन पूरा दिन ऐसे ही हमारा निकल जाता है। तो देखिए जशन को मैंने हेयर वॉश भी करवा दिया और मैंने कंडीशनर भी उसके लगा दिया है। और अब लास्ट में मैं बन बना दूंगी उसके। इसके बाद मुझे करनी है टावल ड्राइंग। आज टावल ड्राइंग भी बिल्कुल मैं अलग तरीके से करूँगी। गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि व्यूज़ के अकॉर्डिंग लाइक इतने ज़्यादा कम आते हैं ना। आप सब वीडियो देखते ज़रूर हैं बट लाइक नहीं करते। प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिए, आपके एक लाइक से हमें काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिल जाती है। तो देखिए हेयर वॉश मैंने करवा दिया है। अब मैं जशन को कराने लगी हूँ टावल ड्राइंग। टावल की हेल्प से ही अच्छी तरह से बालों को पोंछ रही हूँ, पानी वगैरह सारा निकल जाए। हमें ना ज़्यादा टावल ड्राइंग नहीं करनी चाहिए, इससे भी बाल कमज़ोर होते हैं। तो आप भी ना इसी तरह से टावल ड्राइंग कीजिए, अगर आप अपने भी कर रहे हैं या फिर अपने बच्चों के भी टावल ड्राइंग करते हैं तो इसी तरह से टावल ड्राइंग करें। टावल से ज़ोर ज़ोर से बालों को छांटना नहीं चाहिए, इससे हमारे बाल एक तो कमज़ोर होते हैं, हेयर फॉल भी होती है। जशन के बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी है कि आ, कितनी देर हेयर वॉश करवाने के कितनी देर बाद भी उसके बालों में से पानी निकलता ही रहता है। तो जब हम उसे हेयर वॉश करवाते हैं ना, वो बेड पे लेटता है तो हम नीचे कोई ना कोई कपड़ा ऐसे बिछा देते हैं ताकि जितना भी पानी है वो सारा निकल जाए। बड़े सुंदर बाल हैं उसके, उसके बाल दिन बर दिन और ज़्यादा सुंदर हो रहे हैं, बड़े ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं उसके बाल। हर किसी को जो भी उसकी वीडियो देखता है हर कोई यही कहता है कि उसके बाल बहुत ज़्यादा सुंदर हैं। तो देखिए इस तरह से बिल्कुल हल्के हाथों से मैं टावल ड्राइंग कर रही हूँ नीचे के बालों में, ताकि पानी ज़्यादा जितना भी है वो सारा निकल जाए।
होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और ये भी बताना कि आप और कौन-कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं। होप गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और आपने वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा। तो चलिए गाइज़ मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.